वेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम नीट के मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर क्लास 12 का बायो टेक्नोलोजी जहां से काफी जादा कोस्टन पूछे दाते हैं उस चैप्टर को हम यहाँ पे करने वाले ठीक है इस वीडियो के इंटरनली हम 35 यर्ज के जितने भी कोस किया था उसके बाद स्वीडियो को देखा जिसमें ज leads and evolution टॉपिक है एंड उसके 3 chapters को हमने discuss किया आगटन फिर हमने बायोजी इन hit weal outward जो होते क्योंकि यहां पर हम बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट को करने वाले हैं जो कि नीर 2024 के एक्जाम में आपको डारेक्ली रिपीटेड दिखाई देंगे ठीक है तो यह वीडियो आपके लिए होने वाला है काफी इंपोर्टेंट यह वीडियो होगा ठीक है तो स्टार्ट करत यह चैप्टर काफी जाधा छोटा है बत यहां से जो कोस्टन आते हैं वह काफी जाधा मात्रा में आता है लाइक शिक्स तू जैवन कोस्टन सिर्फ फोर सिर्फ इसी चैप्टर से आपके आएंगे ठीक है तो जैसा कि इस टॉपिक को हम टॉपिक वाइस कबर करेंगे इस ठीक है जैसे कि फर्स टॉपिक आपको यहां पर दिख राएं टूल्स ओफ डी कंबिनेंट डीन टेकनोलोजी तो सबसे पहले हम इस टॉपिक को डिसकस करेंगे यहां पर जो फॉपिक है इसमें फर्स्ट कोस्टन आपको यहां पे पूछा जा रहा है बिच्वन आप दिफ प्रोमेटिक सब्स्ट्रेट गी ब्लू कलर नहीं यहां ब्लू कलर नहीं होना चाहिए था ओर्डियेंस कलर ठीक है तो यह आप्सण कड्रेक्ट है लेकिन यह इंकर्ट आप्सण है इसलिए यह सही होजाएगा क्योंकि हमें नौट प्रूप पुछा गया है अगें फिर आते ह आपको चार ओप्सन दिएगा चारों उप्सन में से जैसे कि यहां पे पैलेंड्रोमिक बेस्ट सीक्वेंस का मतलब है कि जी एए टीटी से होना चाहिए लेकिन सबसे पहले 5-3-डास का होना चाहिए और फिर यहां पे जस्ट उल्टा इसका 3-5-डास का अना चाहिए मतलब कि सकता आपको फेरेंगा पकर है यहां पे-चेटी जीन आपको करेक्ट-ध का उल्टा अहें जाका है तो-ध्यासिंग फिर्लक यहां पे विर्स्ट केहारा है ईन्यूक्स उस्ट्रिक्षंट स्च specific sequence to cut DNA known as the palindromic nucleotide sequence बिल्कुल correct option है तूसरा option कह रहा है restriction endonucleases cut the DNA strand a little away from the center of the palindromic site यह भी बिल्कुल सही option है तो यहाँ पर जो है ना correct options क्या हो जाएगा उस ही को में चूज करना है तो यहाँ पर जो भी options दिया गया उसके according correct option यहाड़ी हो जाएगा both statement is correct है क्योंकि दोनों का दोनों correct था अगें फिर नीट 2022 में पूछा गया था यह भी question which of the following is not desirable features of cloning vector तो इन में से कौन cloning vector के desirable features नहीं है ठीक है तो presence of marker gene यह तो बिल्कुल सही option है उसका presence of a single restriction in enzyme site यह भी बिल्कुल सही है presence of two more and two or more recognition नहीं यहाँ two नहीं होना चाहिए था single होना चाहिए इसलिए option incorrect हो जाएगा आगें आता है फिर next questions पे plasmid PBR 322 has PST1 restriction enzyme site and within gene amplify that canifor amplicine resistance and if the enzyme is used for inserting a gene for beta galactocyte productions and the recombinant plasmid is inserted in an equally strain ठीक है तो यह NEED 2021 में पूछा गया था इसका right answers यहाँ पे यह हो जाएगा इट बिल not be able to confirm amplicine resistance to the host cell ठीक है आगें आते फिर next question पे this is our next questions a specific recognition sequence identify the endonucleases to make a cut the specific positions within a dna is called तो इसका right answer C हो जाएगा palindromic nucleotide sequence जो की नीड 2021 में पूछा गया था अगें फिर हमारा next question जो की matching करना यहाँ पे टैकनिक और इंस्ट्रूमेंट विदिन दा डियर यूजे जैसे कि यहाँ पे bio reactors दिया गया तो bio reactors का हम किस चीज़ से mix करेंगे ठीक है amplification of nucleic acid and ELISA technique के लिए pathogen के detection के लिए यूज होता है तो यहाँ पे 214 and 3 is the right answer so the correct option is 214 and 3 आगें आते फिर नेक्स्ट कोर्शन पे फिर्स्ट डिस्काबर रिस्ट्रिक्शन in the nucleus that always cut DNA molecule at a palindrome sorry particular point by the recognizing a specific sequence of six base pair is known as hidden second ठीक है मतलब कि first जो भी restriction enzyme था उसका क्या नाम था हिंड second नाम था जो की काफी जादा बार यह question पूछा जाता है बिल्कुल famous question नहीं ठीक है आगे नाते नेक्स्ट कोर्शन पे अगें this is our next question choose the correct pair यहाँ पे पेरिंग करेक्ट चूज करना है तो यहाँ पे polymerase है तो breakdown of DNA into fragment यह गलत option हो जाएगा polymerases का मतलब DNA को काफी जादा में fragment करना होता है लेकिन यहाँ पे simple लिखा हुए तो यह option जो है यह बिल्कुल incorrect है nucleases separate to separation का काम नहीं होता exonucleases may cut the specific position within DNA DNA को एक specific position से cut कर देते है उसको हम exonucleases बोलते है तो यह option बिल्कुल सही है लाइगे join the two to DNA नहीं होगा गलत option है आगें आता है फिर next questions पे identify the wrong statement with the regarding restriction enzyme ठीक है तो यह question नीट 2020 में पूछा गया था यहाँ पे option है they cut the strain of DNA at palindromic site बिल्कुल सही option है दूसरा they are useful in genetic engineering also correct sticky and can be joined by the using DNA ligase के मादम से वो join नहीं होते तो यह option incorrect होगा आमे wrong statement पूछा है तो c is the right answers आगें आते फिर next questions पे selectable marker is used to selectable marker का use किस लिए होता है तो सबसे पहले selectable marker का use होता है किसके लिए eliminate करने के लिए फिर जो भी non-transmit है मतलब कि जो भी matters non-transmit है उसको eliminate करता है ठीक है and so that the transformant can be the regenerated ठीक है so the right answer is a again आते है फिर next questions पे यहाँ पर फिर next questions कहा जा रहा है the two antibiotic resistance gene on vector pbr 322 r4 तो यहाँ पे नीट 2019 से पूछा गया था इसका right answers ampule selene and tetra cycling हो जाएगा ठीक है again the next question जो की matching पुछा गया है यहाँ पे matching में आपको क्या correct करने है जैसे कि यहाँ लिखा है restriction indonuclease तो हमें तो पता है कि यह DNA को specific position से cut करता है ना ठीक है इसके अंदर exonuclease और indonuclease आते हैं अगर 20 से cut करता है तो उसको हम indonuclease बोलते हैं अगर side से cut करता है तो इसको exonuclease बोलते हैं तो इसका right answers तो यहाँ पे cut the DNA at specific position हो जाएगा again restriction exonuclease अब इसको specific position से cut करना है तो remove nucleotide from the end of the end से cut करेंगे उसको हम exonuclease बोलेंगे तो मैंने पहले ही आपको पता दिया अगर फिर DNA like is ligase का क्या काम होता है ligase का work ही होता है कि वो join करने का काम करता है किसी भी fragment को and tack polymerase tack polymerase का क्या होगा यहाँ पे two मिला देंगे मतलब three four one and two is the right answer so the correct option is यहाँ पे B हो जाएगा ठीक है आगे आते हैं फिर next questions पर this is our next questions following statement describe the characteristics of enzyme restriction in the nucleus identify the incorrect statement अब फिर से आपको यहाँ पे incorrect statement चूज करना है जैसे देखिए the enzyme cut the sugar base pair and the backbone at the specific side बिल्कुल सही option है the enzyme recognizes the specific palindromic nucleotide sequence of the DNA बिल्कुल सही है palindromic nucleotide से ही मतलब कि एक अच्छे positions पर cut करते हैं and फिर है the enzyme cut DNA molecule at identified positions within the DNA बिल्कुल सही है लेकिन यह option जो कह रहा है न यहाँ पर क्या कह रहा है the enzyme bind DNA at specific site यह तो सही है and cut only one only one नहीं होना चीह है था दोनों को दोनों cut करता है तो मतलब दोनों side से cut करेंगे न एक side इधर से भी और एक side उधर से भी लेकिन यहाँ तो only one cut बोल रहा है तो यह option जो है यह incorrect हो गया ठीक है so the right answer is a again आते फिर next questions पर again the next question is which one of the following is commonly used as a vector for introducing a DNA fragment in human lymphocyte तो यह नीट 2018 में पूछा गया था इसका right answer से यहाँ पर C हो जाएगा retrovirus अगें फिर आते next questions पर जो कि नीट 2017 में पूछा गया है a gene whose expression help to identify transformed cell is known as the selectable market है जो की NCRT के लाइन है अगें फिर next question जो कि नीट 2017 में पूछा गया था the DNA fragments separated on an agrose cell can be visualized after staining with the right answer is a theridium bromide जो कि हम 2022 के आगें फिर देखते हम अपने next questions को यहाँ पर next questions कहा जाए बिचुन अब दिफॉलिउंग इस note of features of a plasmid तो यहाँ पर plasmid के regarding आपको पताना कि कौन सा features correct नहीं है तो यहाँ पर कहा गया circular structure तो यह तो बिल्कुल सही है सिंगल नहीं सिंगल नहीं double strand होना चाहिए था इसलिए यह गलत हो गया तीक है मतलब राइट यहाँ पर यहीं हो गया आगें आता है फिर next questions नेक्स्ट कोर्शन से यहाँ पर क्या कहा जा रहा है which one of the following is a restriction endonuclease तो hint second हो जो कि first restriction enzyme है ठीक है अगें फिर next question जो कि नीट 2016 में ही पूछा गया है which one of the following restriction enzyme produced blunt end blunt end eco rv में होता है eco rv जो कि ncrt के ही लाइन है अगें फिर next है दा फोरेजिन dna and plasmid cut by the same restriction endonucleases can be joined to form a recombinant plasmid using तो यहाँ पर नीट 2016 में पूछा गया था इसका राइट अंसर से यहाँ पर ligase हो जाएगा ठीक है अगें फिर next questions पर आते हैं the cutting of dna at a specific locations become possible with the discovery of तो राइट अंसर से यहाँ पर restriction enzyme हो जाएगा ठीक है जो कि AI PMT का question है अगें फिर आते है next questions पर यहाँ पर भी AI PMT कहीं है the dna molecule to which the gene of interest is integrated for cloning is called vector ठीक है इसको हम vectors बोलेंगे अगें फिर आते next questions पर which vector can clone only a small fragment of dna the right answer is c plasmid ठीक है अगें फिर आते next questions पर commonly used vector for human genome sequence the right answer is BAC and YAC यह सो जो questions है ने यह सबके सब आपके याद करने लाए question है ठीक है अगें आते फिर next questions पर the colonies of recombinant bacteria appears with sorry appears white in the centers to blue colonies and non-recombinant bacteria because of the right answer यहाँ पर इसी हो जाएगा insertional inactivations of alpha galactosides in recombinant bacteria ठीक है अगें फिर यहाँ पर figure based questions है अब इस figure से कैसे question पूछा जाता है तो देखिए AI PMT 2012 में यहाँ से question आया था question कह रहा है the given figure is the diagrammatic representation of equally vector PBR322 PBR322 के आपको diagram को बहुत ही अच्छे से देखना है कि कौन सा structure कहाँ पर present है उसके बाद अब देखिए amplifier, tetra, antibiotic resistance और gene यही सब इसके internally क्या होते हैं पाई जाते यह सब figures ठीक है तो यही सब पूछा गया था अगें फिर AI PMT का question है यहाँ पर क्या है a single strand of nucleic acid tag with a radioactive molecule is called prob इसको prob कहा जाता है जो कि AI PMT 2012 का question है ठीक है अगें फिर हमारा next question जो है four transformations microparticles coated with DNA to be bombarded with gene gun are made up of the right answer is tungsten and gold ठीक है अगें फिर हमारा next question है वो काफी जादा पुड़ाना है इसलिए अब हम आते हैं अपने next topic पे this is our next topic processes of recombinant DNA technology यहाँ पे भी statement based question 2022 में पूछा गया था assertion origin के question है assertion में क्या है polymerase and reaction is used in DNA amplification यह तो बिल्कुल सही option है दूसरा option कहा जा रहा है the implicit resistance यह तो इसके मतलब की reason में नहीं है बट इसको पढ़ लेते हैं the implicit resistance gene is used as a selectable marker to check transformations तो यह भी बिल्कुल सही option है लेकिन assertion और reason are correct but assertion is not correct explanation of a ठीक है तो यहाँ पे राइट answers क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट answers यहाँ पे यह हो जाएगा ठीक है बोथ are correct but r is not correct explanation of a ठीक है उसके explain में देखे तो यह correct नहीं होगा अगें फिर हम अपने next questions को देखते हैं जो की नीट 2021 में पूछा गया था during the process of gene amplification using PCR if very high temperature is not maintained in the bagging then which of the following step of PCR will be affected तो यहाँ पे denaturation हो जाएगा ठीक है जो की नीट 2021 में पूछा गया था अगें फिर हमारे next question जो की नीट 2021 में पूछा गया है यहाँ पे question क्या कहा जाए देखिए which one of the following is not an amplification of PCR polymerase chain reaction purification of isolation gene होना चाहिए था यहाँ पे protein दिया इसलिए यह option गलत वजाएगा ठीक है अगें आते हैं फिर हम अपने next questions पे during the purification process for recombinant DNA technology addition of gene ethanol precipitate out the right answer is DNA जो की नीट 2023 में भी यहाँ से question आया हुआ है बिल्कुल सेम ही question को repeat कर दिया गया है ठीक है इसके option के according को ले करके आगें आते हैं फिर हम अपने next questions पे which one of the following is correct sequence of a step in a PCR polymerase chain reaction the right answer is denaturation जो की अभी हमने देखा 2021 वाले question में फिर यहाँ पे annealing होगा और फिर हमारा extension हो जाएगा ठीक है सबसे पहले DAE करके आप formula याद रख सकते हैं ठीक है digestions are performed by the in cobbling purified dna molecule with the restriction of optimal conditions ठीक है अगें आते नेक्स्ट कोर्शन पे अगें नेक्स्ट कोर्शन इस इन नेक्स्ट कोर्शन इस इना मिक्चर dna fragments are separated by तो यह नीद दोहजाल बीस में पूच्ट कोर्शन पूचा गया है इसका राइट अंसर से यहाँ पे सी हो जाएगा इलेक्ट्रोफोरेसिस ठीक है अगें दा नेक्स्ट कोर्शन इस इन रिकमीडेंट dna टेक्नोलोजी एंटिबायोटिक अर्यूज तो रिकमीडेंट dna टेक्नोलोजी में एंटिबायोटिक कहां यूज होता है तो यह नीद 2020 में पूचा गया था इसका राइट अलसर सेलेक् प्रोशन को किया जाता है तो इसका राइट अन्सर तो यह मिला देगी अगें फिर है इसका राइट अन्सर जीन थरापी में वर्क होता है अगें आरे ने आई तो आरे ने आई कि हम किस चीज़ से मिलाएंगे सैल्लिया डिफेंस में और पीसी आर जो होता है वह एचाइवी इंफेक्शन के डिटेक्शन के लिए काम आता है तो यहां पर फोर वन टू एं थी अगें आते फिर नेक्स्ट कोस्टन पर अगें दा नेक्स्ट कोस्टन इस इन अजेल इलेक्श्ट फोरसिस सैप्रेटे डी ने अफ्राग्मेंट कैन बी विजुलाइज़ विजुलाइज फिद राइट अंसर इस एठीडियम ब्रॉमाइट इन यूवी राइटियेसं जो क इसलिए गलत हो गया अगें फिर डीने फ्राग्मेंट ट्रेवल इलॉंग विजुलाइज यह एफेक्ट करता है मुवमेंट के डीने के मुवमेंट में तो यह उप्सन भी इंकरेक्ट हो गया अगें यहाँ पे जो ऑप्सन है इस स्मॉलर दा साइज ओफ डीने फ्राग्मेंट लार्जर इस दा डिस्टेंस ट्रैवल थ्रू इट बिल्कुल साइज ऑप्सन है ठीक है अगें फिर आते हैं तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्सन यहाँ पे हमें पुछा गया है सेलेक्ट करेक्ट ऑप्सन ठीक है और यहाँ प प्रोसेस ऑफ सेपरेशन और प्रोटीन बिफोर मार्केटिंग इसका राइट अंसर से आपको कमेंट करना है ठीक है अगें फिर आते हैं नेक्स्ट कोशन पे वाट इस दा क्राइट्रेडियन फोर डीने फ्राग्मेंट मोमेंट और एग्रोस जेल दूरिं जेल एलेक्रोफ प्रोडिस तराइट अंसर इस बी दा स्मॉलर दा फ्राग्मेंट साइज एंड फॉर्दर इट मोव ओके अगें फिर आते हैं नेक्स्ट कोशन पे जो कि निर्ट दौजार सोल में पूछा गया था इसका राइट अंसर से आपके क्या हो जाएगा अगें फिर हमारा नेक्स् इसका राइक्ट आंसर से यहां पर सी हो जाएगा एविलेबिलेटी ऑफ ऑक्सिजन तुरू आउट दी प्रोसेस जो की नीट 2016 में पूछा गया था ठीक है अगें फिर नेक्स्ट कोशन क्या है एन इनालेसिस ऑफ क्रोमोजोमल डियने मतलब कि कोई क्रोमोजोमल डियने का इसके इंटर्नली जो एनलेसिस हो रहा है तो क्या यूज किया जा रहा है साउथर्न हाइब्री डाइजेशन टैकनिक डजन्ट नॉट मतलब कि डजनॉट यूज तो आपर क्या यूज नहीं करते एल्लाक्रोफोरेसिस प्रोसेस का यूज वहां पर नहीं होता बाकि राइस्ट भाई तो इसका राइट आंसर यहां पे PCR एंड आरे पीडी हो जाएगा ठीक है अगेन फिर आते हैं नेक्स्ट कोस्टन पे यहां क्या कोस्टन कहा गया है DNA फ्राइग्मेंट जेनरेटेड बाई रेस्ट्रिक्शन इंडोनुक्लेसिस इनक कैमिकल रेक्शन्स कैन मेथड फोर इसका राइक अंसर से यहां पे D हो जाएगा जनेटिक फिंगर प्रिंटिंग ठीक है अगेन फिर आते हैं नेक्स्ट कोस्टन पे नेक्स्ट कोस्टन से है विच वन आप दिप सोडी विच वन इस ट्रू अबाउट रेकार्डिंग दा DNA पॉलिम्रेस यूज इन PCR the right answer is D it remains active at high temperature ओके अगेन फिर आते हैं नेक्स्ट कोस्टन पे अग्रोस एक्स्ट्रेक्टेड फ्रम सी उर्ट्स इन यूज इन यूज इन तराइट अंसर इस डी जल एलेक्रोफोरिस अगेन फिर आमारा नेक्स्ट कोस्टन क्या है पॉली इथिलीन ग्लाइकोल मैथड इस वहां पर होता है उसी प्रोस इसका तो नियुज के सेक्रेशन करने के लिए और मतलब कि जो भी स्थिर के星 या फिर किसी चीज के recording वहां पर ठीकेने का separation होगा separate किया जाएगा उस चीज़ को ठीक है बाड़ी बाड़ी से हमने सारे questions को cover कर लिया है अब हम जाएंगे अपने second chapters पर so this is our next chapters by technology and its applications ठीक है यह भी chapters काफी important होने वाला यहां से भी काफी conceptual based questions आते हैं और बहुत important questions आते हैं जैसे कि first topic आपके यहां पर दिखरा है application of biotechnology in agriculture ठीक है इसके आगे फिर हम medicines के कुछ topic को देखेंगे तो first topic है उसके हम first questions को start करते है तो बैसलस थरूजिनेसिस को हम किस्चिस से मिलाएंगे यहां पर cry protein से मिला देंगे ठीक है उसके question यहीं पर mix-up कर लेना चाहिए ताकि मिलान करने में निच्छे आसानी होती है ठीक है उसके बाद फिर Salmonella typhalium तो इसको हम यहां पर two से मिला देंगे construction of first r dna molecule है तो यहां पर four three one and two is the right answer so the correct option is a अगें फिर आते है नेक्ष्ट यहां पर question next question क्या कहाँ जारा है RNA interference is used for which of the following purpose of the field of biotechnology तो यह नीर 2020 में पुझा गया था इसका right answer से यहां पर to development to develop a based resistance plant against inter asbestos by the nematour so the right answer is b again फिर आते next questions में again this is our next questions BT cotton variety that was developed by a introduction of toxic gene of restless throgynesis मतलब BT is resistant to तो यह किसका resistant है तो यह insect-based का resistant होता है जो कि नीर 2020 में ही question पुझा गया मतलब इस topic से तीन-तीन question आते है नीर 2020 में अगें फिर next questions if an agricultural field is a laboratory irregular for the prolonged period of time it is likely to face problem of the right answer is salinity salinity का problem यह वहापे face करना पर जाता है ठीक है अगें फिर आते next questions पे यह question जो है वो काफी जादा important है यहां से question पूछे जाते है जैसे कि which part of the tobacco plant is infected by melanin and amide तो इसका right answer से यहाँ पे आर मतलब की root हो जाएगा ठीक है जो इन फिर नेक्स हमारा questions क्या कहा जा रहा है golden rice question है और यहां से question board में भी आते थे जैसे कि golden rice is a generally modification crop plant and where the incorporated gene is mint for the by synthesis of तो यह AI PMT 2015 में पुछा गया था इसका right answer से यहाँ पे vitamin A हो जाएगा ठीक है क्योंकि golden rice में कभी भी vitamin A ही होता है जाकि vitamin C और vitamin B और omega यह तो गलती option है तो right answer से यहाँ पे D हो जाएगा अगेन फिर आते next questions पे next question से आपे क्या है यह question क्या कहा जारा है कि which one of the following BT crop is being growth in India by the farmers तो यहाँ पे right answer भी हो जाएगा cotton ठीक है अगेन फिर आते next questions पे यह question क्या कहा जारा है देखिए consumptions of which one of the following foods can prevent the kind of blindness associated with vitamin A deficiency से तो vitamin A की कमी से golden rice golden rice ही हो जाएगा ठीक है golden rice जो है जैसे कि vitamin A की कमी होगी तो उसके internal ले golden rice की कमी है ठीक है और यह flavor समय है तो यह vitamin A से नहीं होता है इसलिए right answer से यहाँ पे C हो जाएगा आगेन फिर आते next question मतलब इसी question को यहाँ पे repeated पूछ लिया गया था दूसरे language पे ठीक है आगेन दा process of RNA interference, RNAi has been used to development of plant resistant to तो इसका right answer से यहाँ पे यह हो जाएगा नीमा टोच ठीक है आगेन फिर आते next questions पे आगेन फिर next questions क्या है continuous addition of sugar in fed veg for fermentation is done too इसका right answer से आपे C हो जाएगा high yield and production of toxic protein crystals which kill deep threatened pest ठीक है आगेन फिर next questions लेखते है यह transgenic food crop which may help in solving the problem of night blindness in developing countries इस ठीक है तो यहाँ पे answer क्या हो जाएगा golden rice को जाएगा क्योंकि जब भी transgenic food की बात कि आती हो तो वह golden rice ही होता है जो कि night blindness की problems को solve करता है ठीक है आगेन फिर next questions है introductions of food plant developed by genetic engineering is not desirable because of economic of developing countries may be suffer ठीक है अगेन फिर next topic हमारा है यहाँ पर क्या कर जाएगा अब यह मतलब कि biotechnology जो medicine के चेत्र में आते है उसके applications के topic पर बात के जाड़िया कि कौन से question यहाँ से आथे तो firstly यह statement based question यहाँ से पूछा गया थे जैसे कि first statement और second statement जैसे काफी जादे statement यहाँ पर देगा इसमें से चूज करना है कौन सा गलत और कौन सा सही है तो यहाँ फिर फिर इंसुलीन वियर्दार इंप्रीड डाइविटेज वास एक्स्ट्रा और डाइविटेज में गलत इसके बाद फिर यहाँ पे है प्रो हार्मोन इंसुलीन नीट तो बीदा प्रोसीड फोर्दा कनवर्टिं इंट्वार्टिंट एंट फंक्शनल हार्मोन यह भी विल्कुल गलत ऑप्शन है सम पैसेंट डेवलप्मेंट अलर्जिक रेक्शन सा इन दा फोरीजिन इंसुलीन जीन थरापी ठीक है जो कि नीट 2021 का कोश्चन है अगें फिर नेक्स्ट कोश्चन जो कि नीट 2021 में पूछा गया था विद रिगार्ड इंसुलीन जीन चूज दे करेक्ट आप्संस यहाँ पर चार आप्संस देगे उसमें सापको करेक्ट आप्संस चूज करना है जैसे कि स्टेट्मेंट है यहाँ पर प्रजेंट इन्सुलीन यह बिल्कुल गलत आप्सन है सी प्रजेंट इन्सुलीन होगा यह और भी प्रेप्टाइड होते है जो कि अभी हमने नीट 2022 वाले कोश्चन में देखा ठीक है उसके बाद फिर दा इंसुलीन प्रदूश्ट बाई आर यहां पर करेक्ट आप्सन तू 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 थीन फोर जाएगा अगें फिर नेक्स्ट कोचिन जो कि निट द्वाजर बीसमें पुछा गया था बिच्वन फॉल्विंग स्टेट्मेंट इस नॉट करेक्ट तो यहां पर इंसुलीन है जाएं एक्स्टा प्रज़ प् एजुमिंग दो सेफ्टी एं इंट्रुशिंग इरेटिकली मोडिफाइड ऑर्गेनिजम फॉर पॉब्लिक उज्ट इसका राइट व्याइटिकली इंजिनियर क्मिटी मतलब कि यह जी इस ता राइट अंशर अगें फिर आते नेक्स्ट कोच्ट्ट्ट्ट्ट्स अब यह दीन डीठी इसनेटि अधीे इन दीसेंसी एडीठी से जीन थेरपी वह पर वर्ड करता है ठीक है भाधे जो थेरैपी होती है वह जीन थेरापी होती है मतलब की दीर दोहलं में यह और पूजाए गया था राइट अंसर स्यहोगा अगें फिर आते नेक्स्ट कोस्ट पे ते फ प्रक्रीरी अगेन स्क्राइब कैसे और है और अगना फ्र साहिस में शेटिकन गीप कारहण यहीद आ गात दिद्द से यहीदड श्राय आ यहां फ़े पाली यहां और यारेनश नहीं इसके लिए・ आछेस के लिए औरफ। के लिए नहीं के लिए तो बिल्कुल नहीं अल्कलाइन फॉल्फोर्फोर्ट यह हो सकता है यहां फिर नेक्ष्ट हमारा जो टॉपिक है ट्रांसजेनिक और्गिनिजम एन इतिकल इस यहां पर फिर्स्ट कोस्टन कहा जाए है तो प्रिवेंट अन्थॉर्श्ट आगें फिर यहां पर नेक्ष्ट वोचन जो की मतलब की एंसरी को डायन ही लिखे हुए और उस्टे रखन एम आगें तो ब्यों प्रोश्ट अन्यु व्यराइटि ऑफ राइस वोज पल्ष्ट बॉज्ट वच्ट एंडिया फर लाउंग और थिसको क्या कहते तो बाईस ब् यहां तो इस ख़ड़ाई टांसर से हो जाएगा एक है जैजिए पिर अगे नेक्स सुन के युख पर ते पहले किया जाता है कि किसी भी माइस के इंटरनली उसको यूज करके और देखा जाता है कि हाँ वो उसके इंटरनली वार्ड हो नहीं अगर वो सही से वोर करता है तब बिदा करके human के इंटर्नली उसको यूज करते हैं आगे नाते नेक्स्ट पर एन इंप्रूब्ड विराइटी ऑफ ट्रंसेनिक बास्मति राइस तराइट अलसर इस बी गिप्स हाई इल्ड एंड एड़ी चिंदा विलाइटी ए ठीक है क्योंकि जो भी बास्मति राइस होते ह साफी अधिक मात्रा में पाए जाता है अगें फिर नेक्स्ट प्लांट आर्धा वन्स मतलब कि ट्रंसेनिक प्लांट किसके जिविस करते हैं तो जेनरेट करता है वो कि इस चीज़ को फॉरेजिन डीने को इंट्रूश्ट करने के लिए इंटु दा सिल से अगें फिर रिज अलेट इस आपल एंटली जालेट है कि ट्रंसेनिक प्लांट अंट इस प्लांट प्लांट इस प्लांट इस निक्स प्लॉच्थ सुक्ष्ट पैट प्लीष्ट राइबक्र श्रीं छीद रोडगार और शीपिज प्लांट इस रीज़िन जाए टेस पाइब स surviving भी दो इस शे वारी से कवर कर लिया है I hope यह सारे questions आपको बहुत अच्छे से समझ में आये होंगे तो इस वीडियो को अपने दुस्तों के साथ भी share कर दीजिए और अगर आप तक अगर आपने अभी तक इस वीडियो को इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप फटा फट से इस चैनल को subscribe कर ले ताकि जो भी important videos आए वो आपको अच्छे से मिल सके ठीक है तो मिलते हैं ऐसे videos के साथ तब तक के लिए thank you